हेलो एवरीवन, सूखी खांसी आप सभी को बहुत ज़्यादा परेशान कर रही है और सूखी खांसी के लिए आपने कई सारे ट्रीटमेंट लिए हैं, कई सारी मेडिसिन्स आपने यूज़ की है, बट ट्रीट सूखी खांसी आपकी ठीक नहीं हो रही है। काफ़ी सारे ट्रीटमेंट लेने के बाद अगर आपकी सूखी खांसी ठीक नहीं हो रही है तो हंड्रेड एंड टेन परसेंट आपकी इस वीडियो के माध्यम से मैं सूखी खांसी ख़त्म कर सकता हूँ। छोटा सा वीडियो है, वीडियो को पूरा जरूर देखिएगा। अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार जुड़े हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। अगर आपने हमें Instagram, फेसबुक और Twitter पर फॉलो नहीं किया है तो आप फॉलो कर सकते हैं। अगर आपने हमारे नए चैनल को विजिट नहीं किया है तो लिंक हमने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, वहां पर भी जाकर के आप हमें चेकआउट कर सकते हैं। छोटे-छोटे वीडियोस और शॉर्ट वीडियोस वहां पर हम अपलोड करते हैं। तो सबसे पहले हम समझते हैं सूखी खांसी होता क्या है और सूखी खांसी क्यों होता है, सूखी खांसी का घरेलू इलाज क्या है। केवल और केवल एक चीज, एक ऐसी चीज की मदद से सूखी खांसी को आप ठीक कर सकते हैं जो मैंने पर्सनली टेस्ट किया है। यस, मैंने टेस्ट किया है, मैंने उस चीज को उपयोग किया है, then उसके बाद ही मैं आपको बता रहा हूं। अब आप कुछ लोग कहेंगे कि साइंटिफिकली है या नहीं है। यस, ये वीडियो हंड्रेड एंड टेन परसेंट साइंटिफिकली है और इस वीडियो के अंदर जो चीजें बताई जाएंगी वो प्रॉपर तरीके से साइंटिफिकली बहुत अच्छे तरीके से रिसर्च बेस्ड हैं। तो आप इस वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा और हो सके तो ज्यादा से ज्यादा लोगों तक शेयर कीजिएगा, क्योंकि वो सभी ऐसी चीजें जो आपकी खांसी को ठीक कर सकती हैं वो आपकी किचन के अंदर अवेलेबल है और कुछ नहीं करना है। मैं हंड्रेड एंड टेन परसेंट कह सकता हूं वो सारी चीजें आपकी किचन के अंदर अवेलेबल है और केवल एक चीज हमें लेनी है। अगर आपने पाँच सौ रुपये, हजार रुपये, पंद्रह सौ रुपये, दो हजार रुपये का अगर ट्रीटमेंट दिया है और टैबलेट्स लिए हैं, सिरप्स पिए हैं या घरेलू नुस्खे किए हैं, उनसे अगर आपको खांसी के अंदर रिलीफ नहीं मिला है तो आप ट्रस्ट कीजिए, मैं हंड्रेड परसेंट आपको केवल छोटी सी एक चीज से आपकी खांसी को हमेशा के लिए ठीक कर सकता हूं। सबसे पहले हम समझ लेते हैं सूखी खांसी होती क्यों है। देखिए, सबसे पहला ये हमारे रेस्पिरेटरी इन्फेक्शन और स्पेशली रेस्पिरेटरी में भी अपर रेस्पिरेटरी इन्फेक्शन, उसके कारण मोस्ट कॉमन होता है। दूसरा, हो सकता है कि किसी पेशेंट को कोविड के लक्षण मिल रहे हों। तीसरा, हो सकता है पेशेंट को जो न्यू वेरिएंट आया है कोविड का, जिसे हम ओमिक्रॉन के नाम से जानते हैं, उसका सिम्टम्स पेशेंट को मिल रहा हो, राइट। ये तीन कारण मोस्ट कॉमन हैं। इसके अलावा हो सकता है पेशेंट को गले में कोई इन्फेक्शन हो, हो सकता है पेशेंट को कोई इरिटेबिलिटी हो, हो सकता है कि पेशेंट के गले में सूजन हो, हो सकता है कि आपके गले में कोई इन्फेक्शन वहां पर डेवलप हो रहा हो, या फिर जो वोकल कॉर्ड होता है उसका इन्फेक्शन वहां पर डेवलप हो रहा हो, तो उसके कारण भी आपको गले के अंदर प्रॉब्लम हो सकती है और सूखी खांसी आ सकती है। साथ ही साथ सीओपीडी जैसी प्रॉब्लम में और साथ ही साथ अस्थमा की प्रॉब्लम में, साथ ही साथ एलर्जीज जैसी प्रॉब्लम में, ट्यूबरकुलोसिस जैसी प्रॉब्लम में भी कई पेशेंट्स को सूखी खांसी की समस्या हो जाती है। और अगर आपको ऐसी प्रॉब्लम है, सूखी खांसी की प्रॉब्लम है, तो इस वीडियो में आपके लिए बहुत ही आसान इलाज मैं लेकर आया हूं। एंड 100% आई स्वेयर 100% आप अपनी खांसी को ठीक कर सकते हैं। आपको जान करके अचंभा होगा कि आप ये बता क्या रहे हैं और इसे बताने में आपने इतना लंबा समय क्यों लिया। देखिए, कोई अच्छी चीज अगर बताई जाए तो उसको समझने के लिए आपको थोड़ा सा वक्त देना होता है। और मैं बात कर रहा हूं गार्लिक के बारे में। अब गार्लिक तो आपने समझ लिया कि गार्लिक हमें खाना है, बट आपको यह समझना होगा गार्लिक खाना कैसे है। रात में खांसी हो रही है, सूखी खांसी हो रही है, जुकाम है, बलगम बनता है, या फिर आपको बहुत ज्यादा रात के समय सोते समय स्पेशली बहुत ज्यादा खांसी होती है, तो ये जो इलाज है ये रामबाण है। आप 100% देखिए, इसमें आपका कोई पैसा खर्च नहीं हो रहा है, आप घर पर रह कर के इस फॉर्मूले को यूज कर सकते हैं। और आप मुझे इस वीडियो में रिटर्न कमेंट जरूर कीजिएगा। जैसे आपने अभी वीडियो देख लिया और अगर जो फॉर्मूला मैंने बताया है वो आपने यूज कर लिया, उसके बाद आप मुझे इस वीडियो में कमेंट जरूर कीजिएगा, मुझे डीएम जरूर कीजिएगा, जिससे कि आपको काफी सारी हेल्प मिलेगी और मुझे भी हेल्प मिलेगी कि मैंने जो आपको नुस्खा बताया वो 100% कारगर है, क्योंकि मैंने ये टेस्ट किया हुआ है, मैंने खुद उसे यूज किया हुआ है। देसी है, घरेलू है और 100% शुद्ध है। करना क्या है, सबसे पहले आपको लेना है लहसुन की दो कलियां। लहसुन की दो कलियां यानी गार्लिक की दो कलियां। उस गार्लिक को आप, अगर आपके घर में आग जलाई जाती है, जैसे अभी सर्दी का सीज़न है, हम तापने के लिए, सर्दी भगाने के लिए आग जलाते हैं। अगर आग जलाई जाती है तो बहुत अच्छी बात है, तो आप वो दो जो कलियां हैं लहसुन की, अच्छी बड़ी कलियां ले लीजिएगा, उस कली को आप दो कलियों को आसानी से उस पे आग पर भून लीजिएगा। भूनने के बाद आप उसे अच्छे से जब भुन जाए, ऐसा नहीं कि वो जल जाए, जैसे जैसे उसका ऊपर का, ऊपर की जो लेयर होती है, ऊपर की जो परत होती है, उसका छिलका होता है, वो जलने लगे, वो ऊपर का छिलका जलने लगे, इसका मतलब है कि आपका लहसुन भुन चुका है। जैसे ही वो भुनेगा आप उसे उठा लीजिएगा और उसका छिलका उतारिएगा और तुरंत आप उसे, मतलब गुनगुना गुनगुना आप उसे खा लीजिएगा।
हंड्रेड परसेंट मैं गारंटी दे रहा हूं, अगर खांसी सही नहीं हो तो आप मुझे जरूर डीएम कीजिएगा, लेकिन मैं आपको हंड्रेड परसेंट कह रहा हूं आपकी खांसी प्रॉपर तरीके से ठीक हो जाएगी। दूसरा, ये कितने दिन तक लेना है, ये आप केवल और केवल तीन दिन तक लीजिएगा। अब लेना कितनी है, दो कलियां आपने लिया, जैसे दो कलियां अभी ली, छह बजे ली शाम को, दो कली आपको लेनी है रात में सोते समय, और ये तीन दिन करना है केवल, आज, कल और परसों, राइट, तीन दिन करना है। अगर किसी के घर में आग नहीं जलाई जाती है तो वो अपने किचन में जाएं, गैस जलाएं और गैस पर उसे आसानी से भून सकते हैं। और आप देखेंगे ये जो दो कलियां हैं केवल, ये चमत्कार आपकी खांसी को अच्छे तरीके से गायब कर सकता है। बहुत ही चमत्कारी और अद्भुत फायदा मैं आपको बता रहा हूं, ये कोई नहीं बताएगा आपको। और आप सब जानते हैं कि लहसुन घर में होता है, सभी के घर में होता है और लहसुन का ये फायदा होता है, लेकिन अभी की जो खांसी चल रही है इसके लिए मैंने आपको रामबाण औषधि बता दी है। दूसरा, अगर किसी पेशेंट को सूखी खांसी होती है और रात में सो नहीं पाता है तो ड्रोसेरा का भी आप उपयोग कर सकते हैं। होम्योपैथी का खांसी के लिए रामबाण मेडिसिन है ड्रोसेरा। ड्रोसेरा 200 पोटेंसी में लीजिएगा, चार बूंद सुबह, चार बूंद दोपहर, चार बूंद शाम को। 110% आपकी खांसी खत्म होगी, गायब हो जाएगी और आपको अच्छी नींद आएगी। ड्रोसेरा नाम एक बार फिर से नोट कर लीजिएगा, स्क्रीन पर आप इसका फोटो देख सकते हैं। ड्रोसेरा 200 पोटेंसी में चार बूंद सुबह, चार बूंद दोपहर, चार बूंद शाम को लीजिएगा, खांसी 100% ठीक हो जाएगी। ये जो मेडिसिन है होम्योपैथिक मेडिकल स्टोर पर आपको मिलेगी, होम्योपैथिक मेडिकल स्टोर के अलावा कहीं भी आपको नहीं मिलेगी, इस बात को आप ध्यान रखें। ऑनलाइन आपको कहीं से भी मिल सकती है, अमेजोन, फ्लिपकार्ट, अदर जो सोशल साइट्स हैं उन, उन पर भी आपको अवेलेबल हो जाएगी। अब अगर बात करें और क्या हमें करना है, गुनगुना पानी आप पीजिएगा तीन चार दिन के लिए, और बाहर की चीजें, ठंडी चीजें बिल्कुल खाना बंद कर दीजिएगा, मिठाई खाना बंद कर दीजिएगा। आप देखेंगे तीन दिन के अंदर अगर आपकी खांसी ठीक ना हो जाए तो आप मुझे रिटर्न कह सकते हैं। अगर आपने हमारे बलगम से संबंधित, एलर्जी से संबंधित, गले में खराश से संबंधित, गले में इन्फेक्शन, एलर्जी से संबंधित, पीएनडी से संबंधित या हमारी अदर वीडियोस अगर नहीं देखी हैं तो आप हमारे चैनल पर जाएं, विजिट करें। काफ़ी सारे हेल्थ से संबंधित वीडियोस हमने अपलोड किए हैं। काजू खाने के फ़ायदे क्या होते हैं, नुकसान क्या होते हैं, और एलमंड्स खाने के क्या फ़ायदे क्या नुकसान होते हैं, चाय हमें कितना नुकसान करती है, कितना बेनिफिट्स बेनिफिशियल होती है, ये सारी चीज़ें आप सभी को हमने बताई हैं। वीडियो अच्छा लगे तो शेयर ज़रूर कीजिएगा। बहुत ही छोटा सा वीडियो है, जानकारी भी बहुत छोटी है, लेकिन ये बहुत काम की वीडियो है और बहुत काम की जानकारी है। ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर करें और अधिक से अधिक लोगों तक का इससे वीडियो को शेयर करने से फायदा करें। नमस्कार, thanks for watching, have a nice day, जय हिंद, जय भारत।